हेलो फ्रेंड्स मैं राहुल गंजान स्टडी इंडिया अड़ा डिश्टल वफ लर्णिंग में स्वाहत करता हूँ दोस्तों जैसा आप लोग पता है इस चैनल पर कंटीनिव क्लासे एससी जैई टारवन का क्लासे चल रहा था दोस्तों उसका जो है आज लास्ट एक्जाम थ जरूर देखिएगा इस वीडियो में लोग पूरा डिटेल अनलैसिस करेंगे दोस्तों 2017 में कितना वेकेंसी था उसका कट ओफ क्या गया था ब्रांच वाइज एक सेफर स्कोर में माना जाएगा क्योंकि यह स्टूडेंट बहुत से वहां पर सेंटर पर कमेंट कर रहे थी इतना अटेम्ट किये इतना अटेम्ट किये आप लोग को एक आइडिया लग जागा इस वीडियो को लास्ट तक जूट देखिया कि सभी का ब्रांच बाइच कट कितना जाएगा उसे पहले मैं बता दू जो नए स्टूडेंट है इस चैनल के वीडियो सेक्षन में जा करके देख सकते हैं दोस्तों यहां पर लगातार अभी करेंट में रिल्वे का और आरवी एंटीपी सी ग्रूब डिया क्लास कंटिनीव चल रहा है जो सिरियस तरीका स करना चाहते हैं चैनल को कर लिजे सब्सक्राइब और इस वीडियो को जितना लाइक कीजे ताकि हम लोगो मोटिवेट होकर कि और भी अच्छे वीडियो आप लोग को प्रोवाइड कराने कोशिश करेंगे ठीक है दोस्तों सबसे पहले इसे पूरा हम लोग एनलैसिस कि आपको ब्रांच वाइज कट अफ हुई यहां पुरा डिटेल में आपको बताने वाला हूं दोस्तों क्योंकि हर चीज इसमें आपको एक डाटक बना करके यहां पर प्रोवाइड कराया जा रहा है सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर जो आया था आपका 2018 में जो बना वेकेंसी आया है यह बहुत बड़ा मेटर करता है कौनसे ब्रांच वाइजग का कितना वेकेंसी आया है तो देख कर लेते हैं कि टोटल भेकेंसी कितना है 2018 में, 2018 में टोटल भेकेंसी है दोस्तों 601, ध्यान दिजेगा, 2018 में टोटल भेकेंसी की बात करते हैं, 601 है जेनरल का भेकेंसी, टोटल भेकेंसी, और जेनरल का भेकेंसी 809 है, कितना 809, एंड वही बात करते हैं दोस्तों, ओविशी का तो 423 है, एं SC का 139 NST का 240 vacancy total है, ठीक है, वही बात करते हैं दोस्तो, OH category का 16 है और HH category का 3 है, ये तो vacancy आपका 2018 का जो vacancy आया है, दोस्तो, उसमें ये चीज mention किया हुआ है, ठीक है, अभी जो current में एक vacancy चल रहा है, SSCJ का, वो 19 वाला चल रहा है, उसका form अभी fill up हो रहा है, ठीक है, तो वो जो है, जल से जल जो लोगा इस form नहीं fill up किये हैं, फड़ा-फट fill up कर लें, क्योंकि बहुत दिन से ही vacancy वो निकला हुआ है, ठीक है, दोस्तो, यहाँ पर हम लोग बात करते हैं कि पिछली बार जो है, इसका cut-off कितना गया था, तो दोस्तो, सबसे पहले cut-off analysis करने के पहले हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, देख सकते हैं, जो official आपको आया था, 2017 में जो vacancy, वो 2017 में कितना vacancy आया था, वो आपको सबसे पहले दिखा दूँ, 2017 में आपका vacancy आया था, total 341, 2015 में कितना आया था, दोस्तो, 2015 में आपका आया था, 607 vacancy आया था, वो 2017 में 341 ही total vacancy आथी यानि बहुत ही कम vacancy 2017 में आय था और इस बर जो 2018 vacancy आए वो 601 vacancy आए यानि पिछले की compare किया जाए तो 2017 compare में बहुत ही ज्यादा vacancy है यानि यहाँ पे 2018 में अच्छा कासा ठीक ठाक vacancy है तो हम लोग बात करते हैं कि सबसे पहले हम लोग 2018 की cutoff हम लोग decide करने से पहले 2018 के cutoff जो हम लोग analysis करने से पहले 2017 के cutoff पे एक वार official cutoff पे जो डालते हैं कि उसका cutoff क्या गया था देख सकते हैं सबसे पहले civil का 256 vacancy था 2017 mechanical का 4 vacancy था और electrical का 5 था और electrical mechanical का total 76 vacancy था तो इसका इसके according 341 vacancy की according 2017 में cutoff किया गया था उस चीज को हम लोग सबसे पहले देखेंगे उसके बाद 2018 में क्या cutoff जाएगा उस चीज को सबसे ज़्यादा समझ में आएगा उसके देखने के बाद तो सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे दोस्तों यहाँ पर 2017 में जो vacancy आया था उसका official cutoff यहाँ पर हम मैं दिखा रहा हूँ सिविल में total 2,25,723 अपर अपियर हुए थे एलेक्ट केल में 1,94,747 अंठामा ने और मेकेनिकल में 1,94,49,449 तोटल 5,79,930 अपर अपियर हुए थे एकजाम में ठीक है तो सिविल का 2017 में cutoff गया था दोस्तों वो गया था जेनरल का 170 गया था कितना 170 गया था वहाँ पर कम था 2017 में और OVC का 110 गया था ST का 105 और SC का 101 गया था ठीक है वही सिविल में दोस्तों जेनरल का जो था टोटल स्टुडेंट अपर है हाँ पर qualify हुए थे CVT1 में टायर 1 में दोस्तों वो 242 स्टुडेंट qualify हुए थे और OVC में 1033 स्टुडेंट qualify हुए थे and ST में 306 स्टुडेंट qualify हुए थे और SC में 606 स्टुडेंट qualify हुए थे टोटल OH में 50 के लगम सम्थ है दोस्तों और HH में 40 के लगम सम्थ है कि मतलब 980 student ऐसे थे ओबी सी के जो general का cutoff जो 117 है उसको भी cross कर चुके थे और ST का 130 student ऐसे थे जो general का cutoff को cross कर चुके थे और ST का 94 student थे जो general का cutoff को cross कर चुके थे उसी तरीका से यहाँ भी given है बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर mechanical का क्यास दिन रहा था mechanical और electrical वालों का तो mechanical का जो है यहाँ पर seat भी कम था दोस्तो mechanical electrical का यहाँ पर general का cutoff 136 गया था बर्स 2017 में ठीक है 136 गया था और जिसमें 1599 student qualify हुए थे इतना score cutoff जाने के बाद 133 OBC का गया था 114 ST का गया था 120 SC का गया था स्ट में 149 SC में 235 और OBC में 413 यानि टोटल 1422 student qualify हुए थे CVT1 में यह कौन से बता रहा हूँ electrical और mechanical के लिए ठीक है civil के लिए कितना qualify हुए थे 4433 4433 student and electrical mechanical में 1422 student qualify हुए थे क्योंकि दोस्तों मैं अल्रीडी बताया हूँ कि यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर वेकेंसी बहुत कम था 2017 में वेकेंसी टोटल 341 वेकेंसी था इसी एक ओर्डिंग दोस्तों और student के analysis करने के बाद यहाँ पर जो direct life from center से आपको analysis चैनल पर करवाया जा रहा था और इस वार्ष वेकेंसी भी 601 है स्टुडेंट के attempt review के अनुसार मैं इसका एक सटिक जो है cutoff analysis त्यार किया हूँ वह आपको शर्ष से पहले आप दिखाता हूं सर्ष से पहले यह आपको ध्यान में रखना है कि 2017 में टोटल 341 वेकेंसी थे और 18 में 1601 वेकेंसी है इसी के basis पी आपको cutoff में यहाँ पर दिखा सिर्फ और सिर्फ सिवील इंजिनियरिंग वालों को पहले बता रहा हूं उसके बाद इलेक्टकल और मेकेंकल वालों को मैं उसके बाद बताऊंगा तो सिबील इंजिनेरिंग वालों का टोटल जो इस वर्ष जो पोस्ट है दोस्तों जो एक्जाम अभी हुआ है उसमें 1297 पोस्ट है कितना पोस्ट है 1297 पोस्ट है ध्यान दिजेगा 1297 यह लगवग यह पोस्ट टेंटेटिव है दोस्तों क्योंगे ओफिस्यल वहाँ पे कट आफ इसका त्यार किया हूं इसका जो है जेनरल का अगर आपका 110 के लगवग है पलस्ट में 5 भी जा सकता है माइनश 5 भी जा सकता है क्योंकि यह एक स्टुडेंट के रिव्यू के अनुसरा मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों क्योंकि एक्जाम सेंटर पे जाते हैं करने वाले थे लेकिन हर किसी का accuracy 100% नहीं होता है क्योंकि एक exam में दोस्तों बहुत ही negative marking भी बहुत सो student को गिरते हैं इसलिए on the average मैं बता रहा हूं कि 110 के आसपास अगर आपका score आएगा तो समझे कि आपका जो है cvt1 में दोस्तों यहाँ पे टायर 1 में आपका एक safe score माना जाएगा general category के लिए civil branch का OVC का अगर 105 के आसपास अगर आपका आ रहा है score 105 के आसपास तो आपका भी जो है दोस्तों एक safe score माना जाएगा civil branch के लिए and ST का 102 के आसपास आ रहा है तो भी आपका safe score माना जाएगा ST का 95 के आसपास आ रहा है दोस्तो तो भी आपका तो भी सीट बहुत ही कम था इसलिए दोस्तो यहां पे student भी is इसमें कम होते हैं इसलिए कटाव भी कम जाता है ठीक है अगर civil branch के लिए अगर इस range में अगर आप लोग का score आ रहा है तो समझे कि आप लोग shape a score में है ठीक है attempt करने का नुसार एक student का mind में fit हो जाता है कि हम लोग इतना attempt किये हैं तो इतना तक आश रखता है ठीक है उसके according मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ और बात करते हैं दोस्तो अब हम लोग चलते हैं अहांपे civil का दो देख लिया electrical का देखते है कितना 29 पोस्ट मेकेनिकल और मेकेनिकल और इलेक्टिकल का 43 पोस्ट है ठीक है दोस्तो इसी के बेसिस पर मैं बता रहा हूं यहां पर जेनरल का अगर 135 के आज पास आपका स्कोर अगर आता है तो समझे कि आप सेफ स्कोर में माने जाएंगे OVC में अगर 131 के आज पास आता है तो आपको भी स्कोर माना जाएगा दोस्तो HC केटगरी का 136 के आज पास आता है तो भी आपका स्कोर माना जाएगा and HC केटगरी का 120 के आज पास आता है दोस्तो तो भी आपका स्कोर माना जाएगा और OH केटगरी का दोस्तो अगर 102 के आसपास आ रहा है तो भी आपका safe score माना जाएगा HH केटगरी का 74 के आसपास आ रहा है तो भी आपका safe score माना जाएगा इसमें plus 5 और minus 5 भी कर सकते हैं क्योंकि दोस्तो आपका जो cut-off आएगा after normalization के बाद आएगा क्योंकि S.S.C. भी आपका normalization करता है उसके बाद ही original cut-off आता है ठीक है दोस्तो अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं S.S.C. J.T.R. 1 का दोस्तो electrical branch का क्या cut-off रहने वाला है ध्यान से देखिएगा electrical branch का mechanical से कुछ जादा seat है electrical का दोस्तो 206 यहाँ पर seat इस वर्ष आया है और mechanical electrical का 43 seat है कितना 43 43 2018 का J.E. का टायर वन दोस्तो J.E. का exam में 43 seat mechanical electrical का है और electrical का 206 seat है mechanical electrical कहने का मतलब दोस्तो इसमे mechanical और electrical दोनों eligible होंगे electrical में सिर्फ electrical ऐसे है ठीक है यहाँ पर दोस्तो बात करते है general category का अगर 132 के आसपास आपका score आ रहा है तो समझे आप भी safe score में माने जाएंगे दोस्तो OVC में अगर 139 के आसपास आ रहा है तो भी आपका safe score माना जाएगा अगर इसके आसपास score आएगा तो भी आपका safe score माना जाएगा ST में अगर 114 के आसपास आएगा दोस्तो तो भी आपका safe score माना जाएगा और ST में 108 के आसपास आएगा तो भी आपका safe score माना जाएगा ठीक है और OH category का दोस्तो 104 के आसपास आएगा तो भी आपका safe score माना जाएगा और एचेज केटगरी का एकाशी के आसपास आएगा दोस्तों तो भी आपका सेफ हस्कोर माना जाएगा इलेक्टिकल ब्रांच के लिए ठीक है यह हम लोग शभी अनलैसिस 2018 का देख चुके दोस्तों इसके आसपास अगर स्कोर आप लोग का आता है तो आपका जो है सेफ हस्क कोई 110, 120 ऐसे करके लेकिन अटेम्ट करने से नहीं होता है यहाँ पर ज्यादा अटेम्ट कीजिएगा तो नेगेटिव को आने के भी ज्यादा चांसे रहती है इसलिए यह जो है एक सेटिक ऑन एन एवरेज स्टुडेंट के रिभीव के अनुसार मैं आपको कट अफ बता र है दोस्तो बरांच भाइ यह 17 का था 2017 बहुत कम वेकेंशी आया थे और जो में जो मेंव आपका बनता है दोस्तों आपका फाइनेल सेलेक्षन होता है वहोता है आपका टायर 1 और टायर 2 का जो है यहां पर combine करके देख सकते हैं 2018 में final selection जो हुआ था yeah sorry 2017 में जो final selection हुआ था देख सकते हैं 2017 का जो final selection हुआ था paper 1, paper 2 को combine करके दोस्तो document verification के लिए on the basis of cut-off by the fixed commission following are the detailed candidate qualified document verification ठीक है तो यहां पर civil का यह है civil का उश्कवाद mechanical लेक्षिल का, civil का देख सकते हैं 2017 का जो final selection हुआ था general का 244 नंबर पर हुआ था, यह tier 1 और tier 2 दोनों नंबर को मिला करके इतना नंबर पर selection हुआ था देख सकते हैं सभी category वाज है SC, ST, OVC, general, OH and HH और total यहां पर selection हुआ था कितना दोस्तो 1280 candidate का selection हुआ था 2017 में document verification के लिए सभी का देख सकते हैं student SC में इतना qualify किये थे ST में इतना cut-off इतना qualify किये थे और OVC में इतना cut-off इतना general में ऐसे करके सभी का देख सकते हैं यहां पर mechanical electrical branch का भी देख सकते हैं दोस्तों यहां पर cut-off देख सकते हैं कितना vary कर गया था 309 cut-off चल गया था टाइर 1 टाइर 2 को मिला करके mechanical electrical का total 309 student ही select हुए थे ठीक है क्योंकि दोस्तों इतना cut-off vary करने का main region होता है कि vacancy depends करता है दोस्तों vacancy ही कम था तो cut-off ही ज्यादा ही जाएगा क्योंकि total 341 vacancy 201 vacancy है ठीक है जिसमें civil का सबसे ज़्यादा vacancy कितना देख सकते हैं 1297 vacancy यानि सबसे ज़्यादा कम cut-off जाने वाला है तो civil branch का cut-off कम जाएगा as compared to electrical or mechanical का ठीक है दोस्तों मैं यहाँ कबार फिर से repeat कर रहा हूं plus five minus five भी जा सकता क्योंकि यह मैं आपको एक overview सब analysis करने के बाद center से analysis करने के बाद और फिर यह previous cut-off और vacancy को देखते हुए analysis करने के बाद इसके आसपास मैं cut-off आपको बता रहा हूं इसी के आसपास जाने की उमीद है ठीक है दोस्तों वैसे तो official cut-off जो आएगा वो SSC के द्वारा decide किया जाएगा कितना जो है वुष में normalize करके कितना जो है कौन से shift को कितना normalize करके score को बढ़ाता है वो करता है SSC के जो है कि shift का कैसा level था ठीक है दोस्तों आसा करता हूं कि यह जो है analysis आप लोगो बहुत अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक कीजिए share कीजिए और चैनल को जरूर subscribe कीजिएगा दोस्तों क्योंकि चैनल सब्सक्राइब रहेगा तभी चैनल पर जो study material हमेशा provide होते रहता है अभी current में और आर भी NTPC group day class चल रहा उसका सीधा notification आपके मुआल तक पहुंचते रहेगा ठीक है मिलते नेक्ट वीडियो में तब तक